हेलो नमस्कार प्यारे दोस्तों, मैं Anjeesh Maurya आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel expert online classes में। दोस्तों देखिए, यहां पर हम लोग IOCL का मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन का एनालिसिस करेंगे और जितने भी अच्छे क्वेश्चन आए थे सभी को एनालिसिस करेंगे, जितने क्वेश्चन याद हैं। और बहुत बहुत धन्यवाद आप ब्रजेश भाई और यशपाल भाई, आप लोगों ने क्वेश्चन को शेयर किया था। तो ठीक है, देखिए हम लोग देखते हैं। और अगर आप IOCL में गवर्नमेंट जॉब करना चाहते हैं तो उसमें देखिए वन ईयर का अप्रेंटिसशिप होता है, इसको करने के लिए आपको IOCL वैकेंसी निकालती रहती है, अभी फॉर्म आया हुआ है उसका भरेंगे, उसके बाद आप वन ईयर का अप्रेंटिसशिप करेंगे तब उसका फॉर्म भर पाएंगे। तो आइए हम लोग क्वेश्चन देखते हैं। देखिए इसमें देखिए IOCL में आपका हंड्रेड क्वेश्चन जो है, टोटल हंड्रेड क्वेश्चन आता है, जिसमें से आपका एट्टी क्वेश्चन टेक्निकल होता है, एट्टी क्वेश्चन आपका टेक्निकल होता है और ट्वेंटी क्वेश्चन जो है आपका नॉन टेक्निकल होता है। नॉन टेक्निकल में रीजनिंग, रीजनिंग, जीके जीएस और आपका करंट अफेयर्स, ये सभी आते हैं। और कहीं कहीं मतलब हर जगह का अलग अलग रूल है, तो मथुरा रिफाइनरी में ये सब है। तो ठीक है, आइए हम लोग देखते हैं क्वेश्चन। तो देखिए इसमें पहला क्वेश्चन मतलब दिया था कि अगर वन के वी की लाइन है तो उसको हम कौन सी लाइन कहते हैं, तो देखिए लो वोल्टेज की लाइन होती है। शेप ऑफ सीटी, सीटी की शेप क्या होती है देखिए, तो ये सिलेंड्रिकल शेप में होती है सीटी की शेप। इसके बाद सर्ज अरेस्टर क्या होता है, देखिए सर्ज अरेस्टर जो होता है डिस्ट्रीब्यूशन लाइन में हम यूज करते हैं जो, तो वो सेकेंडरी साइड में हम यूज करते हैं, सेकेंडरी अरेस्टर होता है। इसके बाद यूटिलाइजेशन फैक्टर पूछा था, तो यूटिलाइजेशन फैक्टर क्या होता है, देखिए maximum demand on plant divide by rated plant capacity होता है। डिमांड फैक्टर देखिए, डिमांड फैक्टर जो होता है maximum demand upon connected load होता है। डिमांड फैक्टर को आप ये लोग याद कर सकते हैं, देखिए डी एम सी, तो डी को ऐसे डिवाइड, एम सी को और सी को डिवाइड कर दिए, देखिए डिमांड फैक्टर बराबर maximum demand upon connected load हो गया। इसके बाद देखिए डाइलेक्ट्रिक हीटिंग से आया था क्वेश्चन। डाइलेक्ट्रिक हीटिंग का यूज कहाँ करते हैं, तो इंसुलेटिंग मटेरियल को ही हीटिंग करने के लिए, सुखाने के लिए हम यूज करते हैं। और देखिए डाइलेक्ट्रिक हीटिंग के बारे में अगर आप थोड़ा सा जानेंगे तो देखिए डाइलेक्ट्रिक हीटिंग जो होती है ये पावर फैक्टर इसकी लीडिंग होती है। और डाइलेक्ट्रिक लॉस बराबर देखिए फार्मूला जो होता है आपका two pi F C V square tan delta होता है। और इसकी फ्रिक्वेंसी रेंज जो होती है लगभग आपका तीस मेगा हर्ट्ज से लेके तीस मेगा हर्ट्ज तक अप टू होती है, मतलब दस मेगा हर्ट्ज से लेके तीस मेगा हर्ट्ज तक होती है। इसके बाद यूज़ कहाँ करते हैं, देखिए यूज़ करते हैं आप इंसुलेटिंग मटेरियल में या तो फिर नॉन फेरस मटेरियल को हीट करने के लिए यूज करते हैं, ठीक है। और जैसे आपका लकड़ी हो गया या इंसुलेटिंग मटेरियल हो गया, इनको कंजर्वेशन के लिए, प्रिजर्वेशन के लिए हम यूज करते हैं। और आपका रॉ मटेरियल हो गया जैसे, इन सभी को सुखाने के लिए हम यूज करते हैं, ठीक है। आइए हम लोग देखते हैं नेक्स्ट। देखिए सिलिका जेल का कलर पूछा था। सिलिका जेल का कलर अगर देखिए आपका हेल्दी कंडीशन में है तो ब्लू कलर होता है, अगर मॉइस्चर कंडीशन एब्जॉर्ब कर लिया है, नमी एब्जॉर्ब कर लिया है तो क्या होता है आपका पिंक हो जाता है। इसके बाद देखिए हार्ट बीट को मेजर करने के लिए कौन सा इंस्ट्रूमेंट का यूज करते हैं, देखो तो इसके लिए आप देखिए स्टेथोस्कोप होता है, स्टेथोस्कोप से हम हार्ट बीट को मेजर कर, करते हैं, साउंड को सुनते हैं जो उसके हार्ट बीट होती है।
ब्रशलेस डीसी मोटर कौन सी होती है? तो ब्रशलेस डीसी मोटर को देखिए हम कम्यूटेटर मोटर बोलते हैं, या तो फिर आप डीसी सिंक्रोनस मोटर बोल सकते हैं। ब्रशलेस का ब्रशलेस होता है, इसमें ब्रश नहीं होते हैं। इसके बाद देखिए सिंक्रोनाइजेशन से क्वेश्चन आया था। इसके बाद देखिए स्टेटिक जो फील्ड होता है, स्टेटिक चार्ज से कौन सा फील्ड उत्पन्न होता है? तो इलेक्ट्रिक फील्ड होता उत्पन्न होता है। आप जैसे कोई भी, जैसे आप कुछ ले लीजिए, कांच को ऐसे आपस में रगड़िए या फिर जैसे अपने हैंड को अपने हेयर में रगड़िए, तो उससे क्या होता है, स्टेटिक होता है, तो उससे इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस होता है। इसके बाद देखिए इंडक्टेंस की जो इंडक्टेंस होता है उसमें स्टोर एनर्जी के लिए फार्मूला पूछा था, तो हाफ एल आई स्क्वायर होता है। इसके बाद सीवियर फॉल्ट पूछा था, तो आपका जो सीवियर फॉल्ट जो सिमेट्रिक फॉल्ट होते हैं, मतलब ट्रिपल एल और ट्रिपल एल जी, ये सब ये फॉल्ट होते हैं। ट्रांसफार्मर की वर्किंग प्रिंसिपल पूछा, देखिए ट्रांसफार्मर का वर्किंग प्रिंसिपल जो होता है म्यूचुअल इंडक्शन पे वर्क करता है। इसके बाद देखिए राइट हैंड स्लैप रूल पूछा था, स्लैप रूल पूछा था, तो इसमें जो थंब होता है देखिए पूछा था क्या मेजर करता है, तो देखिए आपका तो थंब देखिए ये आपका जो फिंगर होती हैं ये आपके मैग्नेटिक फील्ड को मैग्नेटिक फील्ड को रिप्रेजेंट करते हैं। थंब जो होता है आपका करंट को, और ये आपका जो पाल्म है, पाम है या स्लैब है जो आपका थप्पड़ होता है, ये ये आपके फील्ड के डायरेक्शन को, फोर्स के डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करता है, कौन सा ऊपर है जाएगा फोर्स। इसके बाद एल आर सी सर्किट से दो क्वेश्चन आए थे। फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल कहाँ यूज करते हैं? देखिए मोटर के लिए यूज करते हैं, राइट हैंड रूल जनरेटर के लिए यूज करते हैं। स्ट्रांग मैग्नेटिज्म का देखिए तो स्ट्रांग जो मैग्नेटिज्म होता है वो आपका फेरोमैग्नेटिक मटेरियल से बनाए जाते हैं। फेरोमैग्नेटिक मटेरियल में देखिए इसकी रिलेटिव परमिएबिलिटी जो होती है वो बहुत ज़्यादा होती है, एक से बहुत ज़्यादा होती है। और इसके एग्जाम्पल में आपका जैसे निकल हो गया, आयरन हो गया, कोबाल्ट हो गया, स्टील हो गया, तो ये सब होते हैं। इसके बाद देखिए यूनिट ऑफ मैग्नेटिक फ्लक्स का पूछा था तो वो वेबर होता है, one weber equal to ten power eight maxwell पूछा गया था। इसके बाद देखिए लैंप विदाउट स्टार्टर, ऐसा कौन सा लैंप है जो स्टार्टर जिसमें स्टार्टर नहीं यूज किया जाता है, तो वो मरकरी वेपर लैंप होता है। इसके बाद देखिए एब्सोल्यूट इंस्ट्रूमेंट कौन सा होता है, तो टेंजेंटियल गैल्वेनोमीटर जो होता है आपका एब्सोल्यूट इंस्ट्रूमेंट है। इसके बाद देखिए क्वेश्चन है कि वाई बेस लाइटली डोप्ड, तो डो जो आपका बेस होता है ट्रांजिस्टर में बेस होता है उसकी डोपिंग हम उसको लाइटली डोप्ड करते हैं, तो क्यों? तो देखिए आपका कलेक्टर करंट जो होता है अमीटर करंट और कलेक्टर करंट को ज़्यादा तेज़ी से फ्लो हो इसलिए हम करते हैं। तो इसमें देखिए बेस जो होता है उसको हम लो डोपिंग कर देते हैं, तो लो डोपिंग करने की वजह से आपका जो अमीटर से इलेक्ट्रॉन जाते हैं, अमीटर जो इलेक्ट्रॉन जाते हैं वो लगभग ऑलमोस्ट फाइव परसेंट तक उसमें आपका रिकम्बिनेशन में लॉस हो जाता है, बाकी नाइन्टी फाइव परसेंट जो है आपका कलेक्टर को मिल जाता है, तो इसलिए उसके जो करंट होती है वो बढ़ जाती है। रेजिस्टेंस से एक क्वेश्चन पूछा था कि अगर रेजिस्टेंस को हम एन गुना कर दें तो मतलब इस टाइप से कुछ था करके। इसके बाद देखिए एक क्वेश्चन था कि स्लिप जो होता है, slip at running time, running condition में स्लिप क्या होती है? देखिए जीरो होती है, क्योंकि आपका रन जो आपका एन एस होता है, एन एस और एन आर ये दोनों बराबर हो जाते हैं, तो आपका स्लिप जो होती है जीरो हो जाती है। इसके बाद इलेक्ट्रिकल डिग्री से क्वेश्चन पूछा, देखिए इलेक्ट्रिकल डिग्री निकालने के लिए पूछा था नंबर ऑफ पोल और मैकेनिकल डिग्री शायद कुछ दिया था।
तो आप यहाँ से electrical degree equal to theta into P upon two से निकाल सकते थे बिल्कुल। इसमें ट्रिगर से देखिए क्वेश्चन पूछा गया था, इसमें ट्रिगर क्या होता है, तो देखिए बाई स्टेबल मल्टी वाइब्रेटर होता है इसमें ट्रिगर। और बुकल रिले पूछा था, देखिए बुकल रिले जो होता है गैस एक्चुएटेड रिले होता है, यह सात सौ पचास सात सौ पचास के वी ए के ट्रांसफार्मर होता है, तो उससे अगर एबव ट्रांसफार्मर है तो उसी में हम बुकल रिले का यूज करते हैं। स्विच जो होता है किसी वायर में लगाया जाता है, स्विच जो होता है वो हम फेज वायर में लगाते हैं। अर्थ से प्रोटेक्शन करने के लिए हम अर्थ स्विच यूज करते हैं। आपका देखिए फॉर्म फैक्टर पूछा था, साइन वेव का फॉर्म फैक्टर क्या होता है, साइन वेव का फॉर्म फैक्टर जो होता है वन पॉइंट वन वन होता है। पीक फैक्टर जो होता है देखिए आपका वन पॉइंट फोर वन फोर होता है, वन पॉइंट फोर वन फोर होता है। और इसके बाद आपका R M S value point seven zero seven होता है और एवरेज वैल्यू जो होती है आपकी टू आई एम अपान में पाई होती है, या इसी को हम पॉइंट सिक्स थ्री सिक्स लिखते हैं। एक स्पीड निकालने के लिए आया था देखिए N S equal to one twenty F by P से निकाल सकते थे आप। एक क्वेश्चन पूछा था देखिए उसमें कि आप जो नंबर ऑफ टर्न होता है, अगर कोई कॉयल है उसमें नंबर ऑफ टर्न को हम अगर इंक्रीज कर देते हैं तो इंडक्टेंस क्या होगा, तो इंडक्टेंस आपका इंक्रीज हो जाएगा। तो ये सब क्वेश्चन थे दोस्तों। तो ठीक है दोस्तों, देखिए पेपर मतलब कि बहुत अच्छा था, पेपर मतलब बहुत ईजी था। और आल, आल, मेरे हिसाब से देखिए लगभग मेरिट जो है एट्टी से एट्टी सेवेंटी फाइव पे एट्टी से कम नहीं रहेगी मेरिट। और पेपर भी ठीक था। तो ठीक है दोस्तों, अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो एक बार जाइए चैनल पर विजिट कीजिए और देखिए वहाँ पर कंप्लीट रिवीजन कराया गया है बहुत अच्छे शॉर्ट नोट्स का। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कोई भी अगर हम अपडेट करते हैं, वीडियो अपलोड करते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आप पर प्रॉपर जाए। तो और आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो टेलीग्राम का लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप लोग वहां से जाकर देख सकते हैं, ज्वाइन कर सकते हैं। तो ठीक है दोस्तों, thank you, thank you so much for watching my video.